हम हमारे पास से कितने में भागने की कोशिश करें और भाग नहीं सकतें कभी ना कभी उसे कन्फरंट तो करना ही पड़ता है ये करने में हमें चाहने वाला हमें हेल्प कर सकता है इसे एक beautiful सी theme के साथ आज के हमारी मूवी Angel Eyes जो 2001 की एक romantic Hollywood मूवी है ये आती है इसमें दो stranger बहुत ही अजीब से conditions में मिलते है इन तोनों के past life के बारे में secrets है अब आगे क्या होगा यह हम explanation में जानेंगे स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे request करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please like और comment जरू कर दीजेगा बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है बूवी स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नाम है Sharon एक police officer है ब्रीच पर एक बड़ा हदसा हुआ था इसमें एक आदमी को help कर रही थी इसके बाद ब्रीच के इस हदसे को एक साल गुजर चुका है हमें हमारा और एक main character दिखाया जाता है जिसका नाम है catch catch रस्ते से जा रहा था तो उसने देखा कि एक आदमी अपनी गाड़ी में चावी छोड़ कर चला गया है उसे help करने के लिए उससे ओचावी निकाल लेता है तो उस आदमी का wait कर रहा था वो आदमी जब वापस आया तो उसे लगा catch उसकी गाड़ी चुराने वाला था इस वज़य से उससे fight कर रहा था पर catch कहता है मैं सिर्फ तुमारी help करना चाहता था इसी के parallel में हम फिर से शेरान को देखते हैं वो एक date पर आई हुई थी date पर as a police officer उससे क्या क्या question पूछे जाते हैं इसकी frustration वो बता रही थी वो कहती है सब लोग मुझसे पुछते हैं क्या मैंने किसी को मारा है पर कोई नहीं पूछता क्या मैंने किसी को save किया है dating करना उसे अच्छा नहीं लगता तो जल्दी से घर आ जाती है नेक्सिन में हम कैच को उसकी building में देखते है उसके एक neighbor ने घर की चावी घर के बाहर ही रखी थी कोई भी घर में अंदर आ सकता है इसके बारे में उन्हें बता देता है उसकी neighbor और neighbor का बेटा ये दोनों घर में अकेली रहते है उसकी neighbor उसे thank you कहती है तो उसने पूछा अगर तुम चाहो तो मेरे साथ hangout कर सकते हो कैच किसी भी type के relationship में interested नहीं था तो वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है शारान को उसके ब्रदर ने बुलाया था तो उसके पास हो चली की उसका ब्रदर कहता है हमारे parents फिर से शादी कर रहे है ये बाद शारान के लिए बहुत ही आजीब थी उसकी मदर और फादर में हमें शाचे जगड़े होते रहते थे ब्रदर ने कहा कि वो चाहते है कि तुम भी वहाँ आओ शारान उसके फादर की नहीं जम दी तो गुशती है कि या फादर भी यहीं चाहते हैं कि मैं वो attend करू उसका ब्रदर कहता है हम उसवर बात कर रहे है उसका ब्रदर एक्चुली अभी भी अपने फादर से डरता है इस बात पर शारान को बहुत ही गुसा आ गया उसे लगता है कि अपने फादर को लेकर उसने जो भी किया वो ठीक किया था उसका ब्रदर भी गुसा हो गया और निकल जाने के लिए कहता है शारुन इन सब चीजों से बहुत ही गुसा थी जब वो एक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए जाती है तो बहुत ही जादा अग्रेसिव थी ये क्रिमिनल भी उसे गालिया दे रहा था शारुन के पार्टनर ने उसे का तुम आज बहुत ही गुस्सा हो अपने गुस्से पर कंट्रोल करना सीखो शारुन इसे इग्नोर कर देती है अगली दिन जब वो अपने को वरकर्स के साथ ब्रेकफास्ट कर रही थी तब आजाना इसे कुछ गुंड़े आए इन्होंने इन पर गोलिया चलाना स्टार्ट कर दिया शारुन बच गए और इनका पीछा करने लग जा दिया ये जो भी हुआ ये सब स्टीट के सामने से कैच ने देखा एक मुमेंट पर शारुन और कैच इन दोनोंने एक दूसरे को नोटिस किया था शारुन क्रिमिनल्स को चेस करते करते एक सुमसान जगा तका के वहाँ पर क्रिमिनल उस पर पीछे से हमला कर देता है उसे मार डालता तभी कैच ने उसे बचा लिया वो उसके लिए बहुत ही थैंक्फुल थी इसके बाद हम देखते हैं कैच अपनी मदर की तरह एक लेड़ी के पास आया वो उसे कहता है कि मैं आज एक लड़की से मिला वो पुलिस ओफिसर है इस लेड़ी को यह सब सुनकर बहुत या अच्छा लगा कैच हमेशा इस लेड़ी का बहुत खैल रखता है रात में शरन अपने फ्रेंज के साथ बार में थी उसे जरा अंगमफर्टेबर लगा और वो वाश्रूम चली गई आज उस पर गोली चली थी पर वेस्ट की वज़े से वो बच गे सब चीजों की वज़े से वो डिस्टब हो चुकी है जफेसे वापस आई तो कैच उसका वेड़ कर रहा था शैरन की उसने जान बचाए तो आज थैंक यू उसने उसे बार में बुलाया हुआ था ये एक दूसरे को अपना नाम बताते है शैरन पुछती है कि तुमने इस सब किया क्यों मेरी जान बचाने के लिए तुमने अपनी जान दाओ पर लगा दिये वो गहता है कि उस मु के जादा क्रेडिट देना चाहिए वो बहुत सारे लोग की जान बचाते है कैच इस तरह से सोचता है कि शैरन को अच्छा लगा उससे गहती है तुम्हें भी कॉप बन जाना चाहिए वो गहता है मैं हैट में अच्छा नहीं दिखूंगा ये दोनों इस पर बहुत हसे है इ इसे फोर्स करकर अपने साथ लेकर गई कैच शैरन को ही देख रहा था वो बुच्छ थी कि ऐसे क्यों देख रहे हो वो कहता है तुम विदावट उनिफर्म नॉर्मल लोगों की तरह कैसी लगोगी यह में इमेजिन कर रहा था शैरन कैच को डारेक्ली उसके घर पर लेकर आई वो इससे कहती है कि आज जो बे हुआ उसके बारे में सोचना बन नहीं कर सकती है यह उसके लिए बहुत ही ट्रामेटिक था वो यह सब छोड़कर किसी और चीस के बारे में बात करना चाहती थी कैस ने कहा इशायद हमारा मिलना तय था वो कहती कि ऐसा क्यों इसके में अलग-अलग वेवस होती है हमें जो लोग अच्छे लगते हैं हम उनके पीछे खीचे जले आते हैं इन्होंने हैंग आउट किया उसके बाद कैच घर जा रहा था जाने से पहले एक दुसरे को किस कर लेते हैं घर जाते वाग रस्ते से होते हुए कैच अचानक से रस्त ब्रदर की वाइफ घर से निकल ही रही थी उसका हाल उसे पूछ लेती है उसके ब्रदर की वाइफ ने का तुम्हें भी तुम्हारे पैरेंस के शादी में आना चाहिए सबको अच्छा लगेगा शारन मदर से मिलकर पूछती है या जानक से ये सब क्या चल रहा है आप दोन जैसा था वैसा ही चलता रहेगा उसके फादर उसकी मदर को बहुत मारते थे इसी वाज़े से उन्हें हिट करती है एक दिन फादर ने मदर को बहुत मारा था तो शेरन ने पुलिस बुला ली इसके पास शेरन उसके फादर ने कभी एक दूसरे से बात नहीं की शेरन किसे स उसे बात करना चाहती थी उसे किसी के सहारे की जरूरत थी तो उसने कैज को कॉल किया अगली सुभा ब्रेकफास्ट पर डेट के लिए जाने वाले थे सुभा हुई तो शैरन बहुत ही एक्जॉस्टेट थी वो रात बर सो नहीं पाई वो अपनी डेट गैंसल कर देती है पर अल्डेडी कैज वहाँ पहुच चुका था शैरन नहीं आये तो गुसा हो गया वो उससे कहता है कि जब तुम किसी को भी डेट देती हो तो सामने वाले आदमी को उसका पूरा शेडूल चेंज करना पड़ता है तो मैं इस तरह से नहीं करना चाहिए शैरन ने उसे सौरी कह वो कहती कि मैंने तुम मैसेज छोड़ा था कैज के हाथ में कॉफी थी तो एक कॉफी उसने मांग ली कैज गुसा है फिर वह उससे दे देता है शैरन को कैज बहुत अजीब लगता है वो उससे बुछती कि तुम करते क्या हो वो इसके बारे में कैज उससे कुछ भी नहीं बताता उसने उससे बहुत सारे personal question पूछे पर कैज कुछ भी बता नहीं रहा था उस पर चीड़ गई कहती है तुम अगर मुझे कुछ भी बताओ के नहीं तो हम यह चीज़े आगे कैसे बढ़ाएंगे कैज कहता है मेरी एक ही condition है कि अब से इस moment से तुम मुझे जानना start करो बास्ट के बारे में वो कुछ भी बताना नहीं चाहता इस बात पर इन दोनों में जगड़ा हो गया और कैज वहाँ से चला जाता है शारन बहुत इंटरस्टेट थी तो उसका पीछा करते करते उसके घर तक आगे कैज की घर में आकर देखा तो कुछ भी furniture रगरा नहीं था वो बुछती कि तुम ऐसे यह से रह सकते हो कैज कहता है सारे बास्ट के बारे में भुला कर वो फिर से जिरो से start करना चाहता है उसे बाकी चीज़ों के बारे में पता नहीं पर एक चीज़ वो firmly जानता है शारन के लिए उसकी strong feelings है इस सब के बारे में शारन ने अपने कोव परकर को कैज के बारे में कुछ भी information नहीं मिलती कहता है तुम्हें careful रहना चाहिए नेक सिन में कैज फिर से old lady के बास आया हुआ था वो कहता है इशारन मुझसे मिलने के लिए आई थी यह lady उसके लिए खुश है कैज ने का वो मुझ पर जरा नाराज है वो कहती है उसे sorry कह देना कैज कहता है कि मेरी कोई भी गलती नहीं थी इस lady ने का फिर भी sorry कहतो जब भी आदमी sorry कहते है तो लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है कैज ने बहुत सोचा रात में तीन बज़े उसे call करता है कहता है कलम डेट पर जा सकते है यह morning में ही मिले breakfast किया उसके बाद पुरा दिन पिक्निक के लिए चले जाते है एक beautiful के lake के पास आये हुए थे कैज कहता है कि चलो हम swimming करते है शारन ज़रा कत्रा रही थी तो कैज हाइट बर गया वहाँ से जम करता है शारन भी उसके पीछी बीचे आके यह बानी में किस करते है और फिर intimate हो गए नेक सिन में कै ब्रदर ने उसकी wife को बहुत मारा था उनके नेबल्स ने पुलिस बुलवाई थी शारन की फादर की तरह ही उसका brother भी अपनी wife को मारता है इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए उनी brother की wife से बात करती है कहती है जो भी हुआ मुझे सच सच बता दो ब्रदर की wife ने बच्चों को मारेगा brother की wife ने का कि हमारे बीच में मत पड़ो जो भी होगा हम देख लेंगे शारन अपने ब्रदर की पास आई वो कहती है तुम भी फादर की तरह हो उसे जोर से पंच मारती है थोड़ी देर में कैच उससे सहारा देने के लिए उसके घर आ जाता है वो रो कामिले ने उसे accept नहीं किया कि आज कहता है तुमने अपनी mother को help करना चाहा इसमें तुम्हारा कोई भी fault नहीं है अगली दिन शेरन काम पर थी एक criminal को उसके brother के साथ उसने पकड़ा वो उसे समझा दी है तुम्हारा brother अभी भी छोटा है उसे भी इस काम में मत धके लो तुम लगा वो फिर कैस से मिलने के लिए आई कहती है मेरे mother और father face से शादी कर रहे है उसे वहाँ जाना चाहिए या नहीं इस बात को लेकर वो जरा confused थी कैस कहता है अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ शारन को भी आइडिया अच्छा लगा आज शारन कैस के drawers में कुछ toys देखती है उसने उसे इस toys के बारे में पूछा तो cash कहता है तुम्हें मेरी personal चीज़े नहीं देखने चाहिए तो जरा गुस्सा हो कया था ये इस बात को जाने देते हैं और date पर आ जाते है चलते चलते एक jazz के बार के सामने आए शारन ने notice किया cash इसमें बहुत इंट्रस्टेड है तो उसे अंदर लेकर जाती है cash का इस music पर बहुत concentration था वो शारन के साथ डांस करता है डांस के बाद वो खुद trumpet बजाने के लिए चला गया उसने एक बहुत ही beautiful सा session किया ये बजाते हुए उसे फिर से अपने past की याद आ रही थी वो डिस्टब होकर यह कर cash को Stephen Lambert बुलाता है वो गयता है बहुत दिनों से तुम आये नहीं मैंने जब तुमारा आवाज सुना तो एक ही जटके में पहचान गया कि तुम ही हो कैसा प्रिटेंड करता है कि उस आदमी को जानता ही नहीं शारन उसे confront करती है कहती है या जो भी तुम कहते हो सब कुछ जूट है यहां हमारी relationship भी जूट है कि आच इसके बारे में कुछ भी बात नहीं करता और यहां से चला जाता है शारन को भी अभी उसका नाम पता चला तो इसके बारे में उसने सर्च किया उसे पता चला कि ब्रीज पर जो हदसा हुआ था इस पर कैज भी था पर कैज का रि चारन फिर स्टीवन के बारे में और भी पता करने के लिए उसके घर बजली गए एक्सिडन के बाद स्टीवन कभी घर पर ही नहीं गया जो भी हुआ था इस सब की memories वो ब्लॉक करना चाहता था उसे अपनी wife और बेटी की याद ना है इसलिए अकिला ही रहता है अगले दिन चारन ने कॉल लगा कर स्टीवन को उससे मिलने के लिए बुलाया वो उसे cemetery लेकर जाती है कहती है तुम्हारी wife और बेटी की date हो चुकी है तुम्हें इस बात को confront करना पड़ेगा स्टीवन इस बात को accept नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इन सब चीजों की वज़े से श सौट आउट कर लो अगर तुम ऐसी रही तो जादा दिन तक में तुम्हारे लिए cover नहीं कर सकता उसके cover गर की wife और pregnant थी अपने आने वाले बेटे के लिए उसे सही से काम करना है इस city को crime free बनाना है शारून को बता चला कि जिस old lady के पास स्टीवन जाता है वो actual में उसकी wife क मदर है वो उससे मिलनी की लाई जो भी हूँ ठाक इस सब के बारे में उसने उसे बाद की उसकी मदर निलाने का accident के बाद उसने अपने आ सपास एक वाल बना ली आ वो किसी को भी अंदर नहीं आने देना चाहता उस एक्सिडं। के बारे में बात नहीं करना चाहता पर आज शायद मैंने उसे खो दिया मैं चाहती थी कि अपनी फिलिंग्स को गंफ्रेंट करे मदर इनलो गहती है कि जब सही टाइम आएगा तो रिकवर करेगा इसे हम हरी कर नहीं सकते हैं अब शारन के बैलन्स की मैरेज का टाइम आ चुका था वो इसमें अकेली ही गई हम स्टीवन क को देखते हैं यह सेमिडरी आ चुका है वो अपनी वाइफ और बेटे के ग्रिव पर गहता है मेरा सब कुछ लूट गया था एक सेगन में सब कुछ बरबात हो गया मुझे दर्द न महसुस हो इसलिए मैंने सब कुछ भुलाने की कोशिश की इसी कोशिश में हम जब फैमिल को याद करता है उसके बेटे ने अपना टोई स्टीफन पर वेका इसी वज़े से एक्सिडन्ट हुआ था स्टीफन को लगता है कि उससे गाड़ी स्लो चलानी चाहिए थी उसने रिग्रेट किया कि अपनी फैमिली के साथ और भी टाइम स्पेंट करना चाहिए था उसने र और हैपी इन दोनों मेमरीज को नहीं भूलेगा अपनी आगे वाली लाइफ को उसने एक्सिप्ट किया है इसी के पैरलल में शैरन जब पैरन्स के शादी के पार्टी में थी तो अपनी मदर से मिली वो जाकर फादर से भी बात करना चाहती थी वो पुछती है क्या मैं अभ की मेमरीज बता रहे थे तो शैरन भी एक शेर करती है उसने का मुझे सब बैड मेमरीज ही याद आ रही थी पर हम जब फैमिली थे उसमें कुछ ब्यूटिफुल मुमेंट्स भी थे हम जब छोटे थे तो मैं और मेरा प्रदर एक दिन खेल रहे थे एक इलियन इन्वेजन क गेम था हमारे फादर हमारे पास आया उन्होंने हमें काउच पर फेका और खुद भी एलियन जैसे आवाज निकालने लग गए वो दिन बहुत ही ब्यूटिफुल था ये स्टोरी सुनकर उसके फादर उसकी मदर सब लोग रोने लग जाते है इसके बाद शैरन यहां से चल मुझे लग रहा था कि सब कुछ चीजे परफेक्ट होनी चाहिए पर मैं गलत थी शैरन ने कहा मेरे पैरंस ने मुझे एक सेप्ट नहीं किया स्टीवन कहता कि उनका ही लॉस है तुम किसी के भी लाइफ में होना एक ब्लेसिंग की तरह है इस स्वीट सी बात सुनकर शैरन क गले लगा लिया I love you कहा इसके बाद ये दुनों गाड़ी में बेठे इस बास स्टीवन ट्राइब करता है उसके सारे फियर चोड़ कर वो लाइफ में आगे बढ़ना चाहता है अगर हम मुवी में देखे तो शैरन और स्टीवन इन दोनों का पास था जिसे हो भाग रहे थ फाइनली इसे उन्होंने कंफरेंट किया लाइफ में आगे बढ़ने के लिए एक दुसरे को उन्होंने हेल्प कि अपनी आगे आने वाली जिंदगी सही तरीके से शुरू कि इसी ब्यूटिफुल एंडिंग के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता हूं तो प्लीज इस चानल को सब्स्राइब कर दीजे और बेलन डिविशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुए के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है